JNU में हिंसा वाम पक्ष, वामपंथी और उनके समर्थक लोगों का षड्यंत्र था। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं, JNU में दशकों से लेफ्ट वालों के आतंक से हजारों विद्यार्थी प्रताड़ित रहे हैं। आज जो खुलकर हिंसा देखने को मिली वो, वो भी उसी का एक, उसी की एक पराकाष्ठा थी। वहाँ हजारों बच्चों का पढ़ने का अधिकार, रिसर्च का अधिकार को कुछ छोटी संख्या वाले आतंकी वामपंथी के विद्यार्थी हमेशा बाधित करते रहे। आज भी वही दृश्य JNU में देखने को मिल रहा है।
मगर सर जो स्टिंग ऑपरेशन हुआ इसमें तो एबीवीपी के जो कार्यकर्ता थे वो ऑन
अरे जिसको एबीवीपी कार्यकर्ता कह रहे हैं उनको तो एबीवीपी ने स्वयं कहा कि कभी वो कुछ नहीं रहा है, एबीवीपी के कोई संबंध नहीं रहा है। jammu kashmir वैसे तो सामान्य रूप से वहाँ गतिविधि जनता की चल रही है। दो बड़े इस समय प्रतिबंध रहे हैं, एक इंटरनेट का रहा था, वो भी लगभग हटने के कगार पर है। काफ़ी हद तक मोबाइल सेवाएं भी रिस्टोर कर दी गई है। और जो डिटेंशन में नेता है उनमें भी अधिकतर लोग अब बाहर आ गए हैं और 20-25 नेता जो है उनको भी फेजेस में सरकार ज़रूर उनको भी फ्री कर देगी, ऐसी हमारी आशा है। मुझे लगता है कि jammu kashmir को लेकर अब कोई विशेष चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। बाकी यूनियन टेरिटरी एक भारत के हिस्से के रूप में है। वो उस jammu kashmir की परिस्थिति को लेकर दुनिया में जो भ्रम फैलाने का प्रयास किया जा रहा था उसको दूर करने के लिए कुछ कदम सरकार ने उठाई है। और जहाँ तक बाकी लोगों को जाने का प्रश्न है, वहाँ के परिस्थिति के अनुरूप सबको अनुमति मिलेगा। सरकार ने सरकार ने गैजेट नोटिफिकेशन जारी किया है। अब सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट भारत में लागू हो गया है, उसका अनुरूप जो भी कार्रवाई होनी है वो होगी।
सर मोदी पार्ट टू में जो धारा 370 हटने के बाद जिस तरीके से जो जो एक्शन लिए जा रहे हैं, सर आपको ऐसा लग रहा है मोदी सरकार सही एजेंडे पर चल रही है?
बिल्कुल सही एजेंडा है, बहुत विलंब हुआ है। ये एक्शन आज जल्दी इस दिशा में सही कदम उठाए जा रहे हैं और देश के लिए, देश की एकता के लिए बहुत अच्छे कदम है ये।
सर, लेकिन
और एक बात मैं कह दूं, इन सारे कदमों का व्यापक देश का समर्थन है। 90% इस देश के लोग इस, इन निर्णयों के समर्थन में आज खड़े हैं। वह कश्मीर में धारा 370 हटाने की बात हो, राम मंदिर का विषय हो या अभी सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हो, इसमें देश का व्यापक समर्थन है। कुछ लोग जो पॉलिटिकली मोदी जी को सामना नहीं कर सकते हैं, वो लोग आतंक के सहारे और झूठ के सहारे देश में आंदोलन खड़ा करने का प्रयास कर रहे हैं। ये संविधान का एक अंश बन गया है, संविधान के एक हिस्सा बन गया है सिटीजनशिप एक्ट का अमेंडमेंट। तो कोई भी राज्य को ये अधिकार नहीं होता कि संविधान को हम नहीं मानेंगे कहने का। तो ऐसे जो नेता कहते हैं उन नेताओं को बदलना पड़ेगा देश की, उस राज्य की जनता को जब भी चुनाव आएगा उस समय। झूठ और ने अवास्तविक प्रचार करके लोगों को गुमराह करने का प्रयास विपक्ष कर रही है। इसलिए हमने सोचा इस बिल का जो अनेक सही मायने हैं वो लोगों के सामने रखने का कोशिश हम कर, हम करेंगे। उदाहरण के लिए ये बिल डिस्क्रिमिनेटरी है, ये प्रचार किया जा रहा है। वास्तव में ये कोई अलग एक्ट नहीं है। भारत का जो सिटीजनशिप एक्ट है जिसमें सबको सिटीजनशिप लेने का अधिकार होता है, कुछ उसके कंडीशंस फुलफिल करके, एक अमेंडमेंट करके एक विशेष वर्ग को जल्दी सिटीजनशिप देने की, देने की व्यवस्था मात्र इसमें हुई है। ये कोई अलग एक्ट भी नहीं है, पर इस प्रकार का गलत प्रचार करके लोगों को गुमराह किया जा रहा है। इसलिए हमने पार्टी से ये कार्यक्रम लिया है।